नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, पिछले तीन दशकों से हमारे देश में सिर्फ सूट-बूट की सरकारें आई हैं, जो ना गरीब ना मिडिल क्लास के लिए काम करती है, सिर्फ अमीरों की सोचती है, अमीरों के लिए काम करती है। जितनी भी नीतियां हैं उनकी अमीरों के लिए है, सेठ लोगों के लिए है, सूट-बूट वालों के लिए है। आप 80 के दशक के शुरू में ले लीजिए तो जब हम पिक्चरें देखने जाते थे तो कैसी पिक्चर आती थी? कूली, अमिताभ बच्चन उसमें कूली बने थे। और कुछ साल पहले देख लेंगे तो अमिताभ बच्चन जितने भी मूवी में आते हैं उसमें वो कोई सेठ बनते, धन्ना सेठ बनते, सूट-बूट वाले बनते हैं। अनिल कपूर ले लीजिए, वो भी वो बनते हैं। ऐसी ऐसी पिक्चरें आ रही है आजकल जिसमें जो यंग लोग हैं वो सिर्फ शादी भी करते हैं तो स्पेन में जाके करते हैं। तो हमारे देश में लगातार एक ऐसा हमारे सामने सपना खड़ा किया है कि जिसमें हम सोचते हैं कि अमीर लोग बहुत अच्छे हैं। एक टाइम में आर के लक्ष्मण का जो कॉमन मैन, जो आम आदमी हमारे सामने एक हीरो बन के आया हुआ था कार्टून में, आज कोई बड़ा सेठ, कोई बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट वो हमारा हीरो है, चाहे वो ratan tata हो या mukesh ambani हो या नंदन नीलेकनी टाइप का कोई हो। तो हमारे देश में आज के डेट पे हम सोचते हैं सिर्फ अमीर लोग अच्छे हैं, गरीब लोग बेकार है, मिडिल क्लास बेकार है, सिर्फ अमीर होना सबको ज़रूरी है। और इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि हमारे देश में हमें बताया गया है, सिर्फ हमारे देश ने नहीं, ये पूरे दुनिया में हम सबको बताया गया है कि निजीकरण, प्राइवेट सेक्टर अच्छा है और सरकारी जो कंपनियां वो बेकार है, सरकारी नौकरी बेकार है और निजी कंपनियों में काम करना या प्राइवेट सेक्टर में काम करना वही सही है। कहा जाता है कि देखिए, आप मार्केट में अगर दो लोग आए आमने सामने, एक ही चीज़ में वो सामान बना रहे हो, एक ही टाइप का सामान बना रहे हो, एक ही टाइप की फैक्ट्री लगा रखी है उन्होंने, तो जो अच्छा काम करेगा उसका बोलबाला है, जो एफिशिएंटली काम करेगा उसका बोलबाला है, जो कर नहीं पाएगा वो हार जाएगा, कहीं और जाके काम करेगा, कोई और इंडस्ट्री में वो अपनी बिजनेस खोल लेगा। खैर, असली बात यह है कि अगर हम देखें कि एक जो बिजनेस वाला है उसके पास पुश्तैनी कैपिटल है, पूंजी है, पहले से उसके पास है, उसके माँ बाप ने उसको पैसे दे रखे, उसके पास ऑलरेडी कंपनी है और उसके सामने जो खड़ा हुआ है वो लोन लेकर आया है। तो आप सोचिए, एक तरफ है जो कैपिटल के साथ आया है, पूंजी के साथ मार्केट में आया है, और दूसरा है जो लोन लेकर आया है। जिसके पास पैसे हैं वो क्या करेगा? वो आपको डिस्काउंट में सामान बेचेगा, जितना खर्चा है उससे सस्ते में सामान बेचेगा। हम जानते हैं ना, हाँ, ऐसा होता है तो जो सस्ते में बेचता है उस वही जी लेता है, वही जीता है, वो उसी को हम कहते हैं कि आप जियो, बाकी जी नहीं पाते हैं। जिसने लोन लिया है उसका क्या होता है, उसका घाटा होने लगता है, वो बेच नहीं पाता है और धीरे धीरे वो बिल्कुल एक छोटा कंपनी बन जाता है। और जो जिसके पास पहले से पैसे थे, जो डिस्काउंट में बेच रहा था, वो क्या करता है, वो और भी बड़ा हो जाता है, वो मालिक हो जाता है। और जो छोटा कंपनी वाला होता है वो कंपनी छोड़ के बोलता है भैया मुझे काम पे रख लो, वो मैनेजर बन जाता है। और एक तरफ मैनेजर बनते हैं और कुछ है जिनके पास कुछ भी नहीं है, ना एजुकेशन है, ना लोन ले सकते हैं, वो बनते हैं मजदूर वर्कर, छोटे लेवल के ब्लू कॉलर काम करने वाले लोग होते हैं। तो जिसके पास पहले से पैसा होता है वो बन जाता है धन्ना सेठ। जो लोन वोन लेके करने की कोशिश कर रहा था, कर नहीं पाया या थोड़ा पढ़ लिया है, मैनेजमेंट कर लिया, वो मैनेजर बन जाता है। और जो गरीब आदमी है उसको मजदूरी करनी पड़ती है। अब आप देखिए कि जो धन्ना सेठ है, अब तो उसने क्या किया कि उसके जो कंपटीटर थे वो उसको तो भगा दिया सस्ते में बेच के। अब वो धीरे धीरे दाम बढ़ाने लगता है। क्यों? अब तो कोई बेचने वाला है नहीं, तो वो दाम बढ़ाकर वापस प्रॉफिट करने लगता है। और एक और तरीके से वो प्रॉफिट बढ़ाता है अपना। क्या करता है, जो वो मैनेजर है और जो मजदूर है उसको जो वेतन देता है या मजदूरी देता है वो घटाने लगता है। इससे क्या होता है, वेतन जैसे इनका घटता है कॉस्ट कम हो जाता है। कॉस्ट जब कॉर्पोरेट का कम होता है तो क्या होता है, उनका प्रॉफिट बढ़ जाता है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि जब आप किसी की वेतन काट लेते हैं तो क्या होता है कि आप तो बेचते इन्हीं लोगों को है ना, जो भी सामान आप बनाते इन्हीं को बेचते हैं, यही आपके डिमांड के स्रोत हैं, यही लोग हैं जो मांग तैयार करते हैं आपके सामान का, आपके सेवाओं का। तो जब इनकी इनकम कम हो जाती है तो डिमांड भी कम हो जाती है, मार्केट में डिमांड और भी कम हो जाती है और वो और भी घट जाते हैं। सबसे पहले जो वर्कर लोग हैं वो मार्केट से गायब हो जाते हैं, बहुत ही कम चीज़ें खरीदते हैं, सिर्फ खाने की चीज़ें खरीदते हैं, छोटा मोटा दवाइयाँ वगैरह ये छोड़कर और कुछ नहीं खरीदते हैं। और जो मिडिल क्लास मैनेजर तंत्र के लोग हैं वो भी अब सोचते हैं कि भैया इनकम कम हो गया है, सैलरी कम हो गई है या सैलरी बढ़ नहीं रही है, चीज़ों की महंगाई बढ़ गई है, तो हम क्या करें, हम भी थोड़ा अब सोच समझ के खरीदेंगे। अब जो सेठ है, जो कॉर्पोरेट है, उसके पास बेचने के लिए कुछ नहीं है, खरीदने वाला कोई नहीं है, खरीदार कम हो गए। यही हमारे देश में हो रहा है, मांग कम हो गई क्योंकि कुछ अमीर लोग जो कॉर्पोरेट है, जो जो चीज़ें बेचते हैं वो बहुत अमीर हो गए और बाकी लोग गरीब हो गए, वो खरीदने के लिए उनके हाथ में पैसा नहीं है। तब क्या होता है, जो प्रॉफिट तो बना हुआ है सेठ लोगों के पास, सूट बूट वालों के पास प्रॉफिट तो बना हुआ, वो पैसा कहाँ डालते हैं, स्टॉक मार्केट में डालते हैं। स्टॉक मार्केट इसलिए ऊपर जाता रहता है।
ये एक अजीब चीज़ है, प्रॉफिट बढ़ता है, स्टॉक मार्केट में पैसा जा रहा है। और साथ में एक और चीज़ आप देखिए कि स्टॉक मार्केट में जो टैक्स का रेट है वो बहुत कम होता है। कुछ दिनों पहले तक तो टैक्स था ही नहीं, अगर आप एक साल से ज़्यादा पकड़ लोड स्टॉक मार्केट में होल्ड कर लेते तो टैक्स था ही नहीं। अब थोड़ा सा बढ़ा है एक लिमिट के ऊपर <clears throat> और टैक्स कम है, बल्कि इनकम टैक्स पर का जो बोझ है आम आदमी, आम मिडिल क्लास पर, वो बढ़ता है। तो इनकम टैक्स ज़्यादा है, स्टॉक मार्केट में टोटल टैक्स कम है। इसलिए अमीर और भी अमीर हो रहे हैं, गरीब और भी गरीब हो रहे हैं। मेरे सामने दो आ, मैं आपके कुछ आंकड़े लाता हूं। एक है सीएमआई से, 100 अगर हमारे देश में लोग हैं कोविड के साल में, उनमें से नाइन्टी सेवन, 97 लोगों की आमदनी घट गई। सिर्फ जो टॉप के तीन लोग हैं, तीन लोग 100 में से 3% इनकी आमदनी बढ़ी है। और इसके दो बड़े कारण हैं। इसका एक बड़ा कारण है कि हमारे देश में कॉर्पोरेट का प्रॉफिट तेजी से बढ़ा है, बहुत बड़ा है कोविड के बीच में। और एक और चीज़ हुआ है, जहां सर, हर एक घर की इनकम कम हो गई है, जीडीपी कम हो गई देश की, लेकिन स्टॉक मार्केट दुगना हो गया है। स्टॉक मार्केट में जो प्रॉफिट बड़े-बड़े धन्ना सेठ लोग लगा रहे हैं उनको और भी फायदा हो रहा है, और जो आम जनता है 97% लोग हैं उनका इनकम घट गया है। गरीब तो और भी गरीब हो गए, मिडिल क्लास के भी बहुत लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए हैं। आप एक और चीज़ देखिए, ये भी एक अजीब चीज़ आपको दिखेगा। अगर हम 100 लोग ले ले हमारे देश में, और ये डेटा ऑक्सफैम का है और ये डेटा कोविड के एक साल बाद का क्या हाल हुआ है देखिए। अगर हम उनकी संपत्ति ले लें तो ऊपर का जो 1% है, एक आदमी ऊपर का पहला, उसके पास जितनी संपत्ति है, हाँ, बाकी लोएस्ट 70% जो लोग हैं उनका 4 गुना है। मतलब एक के पास जितनी संपत्ति है, अगर एक के पास 400 रुपए की संपत्ति है, लोएस्ट 70 के पास सिर्फ 100 रुपए की संपत्ति है। ये हाल है हमारे देश में। और सबसे बड़ी बात है कि इस, ये सुनकर भी हम लोग कहते हैं जो अमीर लोग हैं भैया उनको तो मिलना चाहिए, वो बड़े अच्छे लोग हैं, ये एफिशिएंट लोग हैं, इनको क्यों नहीं मिलना चाहिए, ये लोग इतना सारा काम करते हैं, इतना हार्ड वर्क करते हैं, इतने लोगों को नौकरियां देते हैं। हम लोग खुद ही इसको हमने नॉर्मल कर दिया है। ये जो सूट बूट क्या सूट बूट तंत्र है जो पिछले 30 साल से चल रही है और मोदी सरकार के टाइम में तो और भी ज़्यादा बढ़ गई है, ये हमने नॉर्मल कर दिया है। और जब तक इस पे मैं हर एपिसोड में यही कहता हूं, जब तक आप इस पर सवाल नहीं उठाएंगे तब तक ये चलता ही रहेगा। आज का एपिसोड यहीं तक। न्यूज़ क्लिक को देखते रहिए और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए।